हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों आज के इस वीडियो में करंट अफेयर का one of the most important topic हम आपके लिए लेकर आए हैं, मध्य प्रदेश में vartman me kon kya 2023, और इसका ये अब तक का सबसे बेस्ट वीडियो है। बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट के साथ में एक क्वेश्चन इसमें कंप्लीट किया गया है। आज तक पूरी तरह से अपडेटेड वीडियो है ये। अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इस वीडियो को देख कर जाइएगा। 4 से 5 नंबर के जो क्वेश्चन है सीधे सीधे यहाँ से आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। गाइज इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है आपका इस वाली टेस्ट सीरीज ई बुक में मिल जाएगा। ये हमारी ई बुक है 2023 की मध्य प्रदेश के करंट अफेयर की, जिसमें जनवरी से दिसंबर 2023 तक का है। अभी जुलाई तक पूरी तरह से अपडेटेड है ये ई बुक, तो इसमें हम इसकी पीडीएफ डाल देंगे तो यहाँ से आप रिवीजन कर सकते हैं। इसके अलावा ये तो रही आपके MP Current Affairs की बात, बाकी नेशनल करंट अफेयर आपके एग्जाम में काफी ज्यादा पूछे जा रहे हैं। तो पूरा नेशनल का जो करंट अफेयर है हम Exam Town चैनल पर आपको टॉपिक वाइज और स्पेशल फॉर्मेट में कवर करवा रहे हैं, जो कि एमपी कांस्टेबल के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करवा रहे हैं। तो आप जरूर से एक बार विजिट कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हम काफी सारे वीडियोस ऑलरेडी आपको वहां पर दे चुके हैं। ये हमारी ई बुक है गाइस 2023 की मध्य प्रदेश के करंट अफेयर की, जनवरी से दिसंबर 2023 तक का इसमें करंट अपडेट मिलेगा पूरा। अभी जुलाई तक पूरी तरह से अपडेटेड है, एमपी की नंबर 1 ई बुक है। इसका डेमो चेकआउट किया है नहीं किया है तो चेकआउट कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपने ये ई बुक अगर कवर कर ली गाइस तो एक सिंगल भी क्वेश्चन मध्य प्रदेश के करंट अफेयर से बाहर आपका नहीं जाएगा। काफी अच्छे स्पेशल ऑफर चल रहा है, अगर नहीं परचेस किया है तो आप कर लीजिएगा एग्जाम से पहले। इसके अलावा यह हमारी पुलिस कांस्टेबल 2023 की स्पेशल एग्जाम के लिए टेस्ट सीरीज है, बेस्ट टेस्ट सीरीज है, लेटेस्ट है, लेटेस्ट पैटर्न की, क्लियर है। और इस पर काफी अच्छे स्पेशल ऑफर चल रहा है, 299 की ये मिल रही थी, पर अभी जो है स्पेशल ऑफर इस पर चल रहा है, तो आप जल्दी से इनरोल कर लीजिएगा अगर आपने नहीं किया है तो। ये हमारी एमपीएसआई की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, इस पर भी काफी अच्छे स्पेशल ऑफर चल रहा है। कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये ई बुक है हमारी 2023 की मध्य प्रदेश की करंट अफेयर की, ये 2022 की है और ये 2021 की अवेलेबल है। ये हमारी एमपी जीके की टेस्ट सीरीज है और ये एमपी जीके का वीडियो कोर्स है। तो इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डली की है, आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इनके बारे में कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं। फाइनली स्टार्ट करते हैं गाइज हमारे पहले क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? सही जवाब रहेगा शिवराज सिंह चौहान। मध्य प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री है शिवराज सिंह चौहान। शिवराज सिंह चौहान 19वें नंबर के सीएम है, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं। इनका जन्म हुआ है 5 मार्च उन्नीस सौ उनसठ को बुदनी सीहोर में। चौथी बार जो मुख्यमंत्री बने हैं ये तो 23 मार्च 2020 को चौथी बार मुख्यमंत्री बने कमलनाथ जी के स्थान पर। प्रथम बार सीएम बने थे ये 29 नवंबर 2005 को। शिवराज सिंह पहले बार सीएम किसके स्थान पर बने थे? तो बाबूलाल गौर के स्थान पर बने थे। ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है? सही जवाब रहेगा मंगू भाई छगन भाई पटेल। मंगू भाई छगन भाई पटेल मध्य प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल है। मंगू भाई छगन भाई पटेल 19वें नंबर के राज्यपाल है मध्य प्रदेश के, और इनकी जो नियुक्ति हुई है 6 जुलाई 2021 को ये बने हैं। इनके पहले आनंदीबेन पटेल थी मध्य प्रदेश की राज्यपाल। मंगू भाई छगन भाई पटेल गुजरात के पूर्व मंत्री रहे हैं। इसके अलावा राज्यपाल के बारे में बात करें तो नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति जी द्वारा की जाती है और इनके जो कार्यकाल होता है ये 5 वर्ष का होता है।
अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? सही जवाब रहेगा रवि विजय कुमार मलिमत, आपका सही जवाब रहेगा। मध्य प्रदेश के सत्ताईसवें मुख्य न्यायाधीश है रवि मलिमत। मध्य प्रदेश मुख्य न्यायाधीश ये बने हैं सत्रह सितंबर 2021 को और ये 24 मई 2024 को सेवानिवृत्त होंगे, यानी 24 मई 2024 तक ये इस पद पर रहेंगे। न्यायमूर्ति रवि मलिमत जो है उत्तराखंड के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं और इनसे पहले मध्य प्रदेश के जो मुख्य न्यायाधीश थे ये मोहम्मद रफीक थे, जिन्हें हिमाचल प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश बना दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस हमारा, मध्य प्रदेश के वर्तमान पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी कौन है? डीजीपी। तो सही जवाब रहेगा सुधीर कुमार सक्सेना, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनके पहले विवेक जोहरी थे। सुधीर कुमार सक्सेना उन्नीस सौ सतासी बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। पहले ये कैबिनेट सचिवालय नई दिल्ली में सुरक्षा सचिव के पद पर पदस्थ थे। मध्य प्रदेश पुलिस की बात करें तो इसकी स्थापना अठारह सौ चौवन में हुई थी। प्रथम पुलिस महानिरीक्षक कौन थे मध्य प्रदेश के? तो इनका नाम है बीजी घाटे और मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिदेशक थे बीपी दुबे। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा मध्य देखिए अगला क्वेश्चन है, इंदौर के वर्तमान पुलिस कमिश्नर कौन है? तो इंदौर के वर्तमान में जो पुलिस कमिश्नर है इनका नाम है मकरंद देउस्कर। याद रखिएगा मकरंद देउस्कर जो जो है ये इससे पहले भोपाल पुलिस कमिश्नर थे, है ना। तो अगर आपसे क्वेश्चन इस तरह भी बने कि भोपाल के पहले पुलिस कमिश्नर कौन थे, तो ये मकरंद देउस्कर थे। अब इनको इंदौर के पुलिस कमिश्नर बना दिया गया है, यानी भोपाल और इंदौर के जो पुलिस कमिश्नर थे उनको एक्सचेंज कर दिया गया है। इंदौर वाले को भोपाल भेज दिया, भोपाल वाले को इंदौर भेज दिया, तो उनको एक दूसरे के साथ में इनको एक्सचेंज कर दिया गया है। मकरंद देउस्कर उन्नीस सौ सतानवे बैच के आईपीएस अधिकारी है। इनका जन्म स्थान भिलाई छत्तीसगढ़ है और ये भोपाल के पहले पुलिस कमिश्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोपाल के वर्तमान पुलिस कमिश्नर कौन है? सही जवाब रहेगा हरिनारायणचारी मिश्र। ये इससे पहले इंदौर के पुलिस कमिश्नर थे। क्लियर है। हरिनारायणचारी मिश्र 2003 कैडर के आईपीएस अधिकारी हैं। जन्म स्थान सिवान बिहार इनका और ये इंदौर के पहले पुलिस कमिश्नर थे। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस हमारा, शिवराज सिंह चौहान का नया ओएसडी किसे बनाया गया है? सही जवाब रहेगा अंशुमान सिंह को। अंशुमान सिंह को सीएम शिवराज सिंह चौहान यानी मुख्यमंत्री का नया ओएसडी बनाया गया है। इससे पहले योगेश चौधरी थे सीएम के ओएसडी। योगेश चौधरी को लोकायुक्त में विशेष पुलिस स्थापना का एडीजी बनाए जाने से यह पद खाली हो गया था। आईपीएस अंशुमान सिंह जो है पुलिस मुख्यालय में उप पुलिस महानिरीक्षक के पद पर पदस्थ थे। अब इनको सीएम के ओएसडी बना दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्य निर्वाचन अधिकारी कौन है? सही जवाब रहेगा अनुपम राजन। अनुपम राजन वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं। इनके पहले वीरा राणा थी। अनुपम राजन जो थे पहले मध्य प्रदेश उच्च शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव थे और अनुपम राजन उन्नीस सौ तिरानवे बैच के आईएएस अधिकारी ये हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा वीरा राणा। वीरा राणा मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। पहले ये रस्मी, पहले जो है इसकी जो अध्यक्ष थे रश्मि अरुण समी के पास अध्यक्ष पद का प्रभार था माध्यमिक शिक्षा मंडल के। रश्मि अरुण समी मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव अब हैं, है ना। मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई, इसका मुख्यालय भोपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान महाधिवक्ता कौन है? सही जवाब रहेगा प्रशांत सिंह। इनके पहले पुरुषेंद्र कौरव थे। पुरुषेंद्र कौरव ने जस्टिस बनने से पहले पूर्व महाधिवक्ता के पद से इस्तीफा दे दिया। 2009 में कौरव सबसे कम 33 उम्र की वर्ष की उम्र में महा, उप महाधिवक्ता बने थे, फिर अतिरिक्त महाधिवक्ता और जून 2017 में पहली बार महाधिवक्ता बनाए गए थे। मध्य प्रदेश के पहले महाधिवक्ता कौन थे? तो इनका नाम है जस्टिस एम अधिकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा गिरीश गौतम, यानी कि हमारा यहाँ से गिरीश गौतम सही जवाब हो जाएगा। मध्य प्रदेश के अठारहवें विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम जी, इनका जन्म स्थान ग्राम करौंदी जिला रीवा है। सन 2018 में चौथी बार विधानसभा सदस्य निर्वाचित हुए। मध्य प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष थे पंडित कुंजीलाल दुबे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के वर्तमान विधानसभा उपाध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा ये पद अभी रिक्त है, इस पद पर अभी किसी की भी नियुक्ति नहीं की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान नेता प्रतिपक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा डॉक्टर गोविंद सिंह, ये वर्तमान में मध्य प्रदेश के नेता प्रतिपक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्य सचिव कौन है? सही जवाब रहेगा इकबाल सिंह बैंस। इकबाल सिंह बैंस वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव है। तैंतीसवें नंबर के मुख्य सचिव है इकबाल सिंह बैंस। चुनावी साल में इकबाल सिंह बैंस ही मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव होंगे। क्लियर है, 2023 में जो चुनाव होंगे विधानसभा के, उसके लिए इन्हें दूसरी बार 30 नवंबर 2023 तक के लिए एक्सटेंशन दिया गया है। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? तो इनका नाम है श्री एच एस कामत। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? सही जवाब रहेगा बसंत प्रताप सिंह। बसंत प्रताप सिंह मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्य निर्वाचन आयुक्त हैं। राज्य निर्वाचन आयुक्त बसंत प्रताप सिंह है। और राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव कौन है? गाइस ये क्वेश्चन आपका काफी ज्यादा पूछा जाता है निर्वाचन आयोग के सचिव का। ये अभी दो तीन सालों में दो तीन चेंज हो चुके हैं, तो इसमें कई सारे लोगों को दुर्ग विजय सिंह याद होगा, कई सारे लोगों को राकेश सिंह याद होगा, बट राकेश सिंह भी इस बार चेंज हो चुके हैं। अब नए बने हैं अभिषेक सिंह। कब बने हैं? एक जून 2023 को। तो याद रखिएगा, मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्य निर्वाचन जो आयुक्त है ये बसंत प्रताप सिंह है और निर्वाचन आयोग के सचिव है अभिषेक सिंह, और ये कब बने हैं? एक जून 2023 से। अब तक ये अभी वर्तमान में भी कार्यरत है। तो याद रखिएगा, जैसे ही कुछ चीज़ें चेंज होती है हम तुरंत से आपको अपडेट कर देते हैं, तो आप जुड़े रहिएगा चैनल के साथ में। मध्य प्रदेश के प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो इनका नाम है एन वी लोहानी। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव कौन है? इनका नाम है डॉक्टर राजेश राजोरा। ये गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव है। अपर मुख्य सचिव गृह विभाग डॉक्टर राजेश राजोरा ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान लोकायुक्त कौन है? सही जवाब रहेगा नरेश कुमार गुप्ता, एन के गुप्ता, ये वर्तमान में मध्य प्रदेश के लोकायुक्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान उप लोकायुक्त कौन है? इनका नाम है सुशील कुमार पालो, एस के पालो के नाम से भी इनको जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग की वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा, ये रिक्त अभी पद जो है रिक्त है अभी। इनके पहले श्रीमती शोभा ओझा थी जिन्होंने इस्तीफा दे दिया था, आप सभी को पता ही है। राज्य महिला आयोग का गठन हुआ तेईस मार्च उन्नीस सौ अंठानवे को। गाइज जब हम इस साइट पर गए मध्य प्रदेश महिला आयोग की जो मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग की जो ऑफिशियल वेबसाइट पर डेटा हम इनका लेने गए कि कौन क्या है किस पद पर है, ताज़ा ताज़ा डेटा अपडेट लेने के लिए, तो हमें जो चीज़ें देखने को मिली वो इस तरह से देखने को मिली, आपके साथ भी हम साझा कर रहे हैं ताकि आपको भी इन चीज़ों का एक नज़र आइडिया लग पाए। देखिए यहाँ पर अध्यक्ष के पद पर किसी भी का भी नाम नहीं दिखाई दे रहा, ना ही कोई डिटेल डली है यहाँ पर। सदस्य, अध्यक्ष और पूरी जो डिटेल है मध्य प्रदेश महिला एवं बाल विकास विभाग राज्य महिला आयोग की, ये देखिए मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग ये लिखा हुआ है। इसकी पूरी डिटेल, एक भी कुछ भी डिटेल यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देंगी, आप भी चेक कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर पूरा रिक्त है, यानी अभी तक कोई किसी पद पर नहीं है, जो होंगे उनको हटा दिया होगा या इस्तीफा उन्होंने दे दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा राजेश लाल मेहरा। राजेश लाल मेहरा मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी एमपीपीएससी के चेयरमैन ही राजेश लाल मेहरा। इनके पहले भास्कर चौबे थे इसके चेयरमैन। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग एमपीपीएससी की बात करें तो इसका गठन हुआ है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। इसके प्रथम अध्यक्ष थे डी वी रेंगे और इसका मुख्यालय है इंदौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा मनोहर ममतानी। कार्यवाहक अध्यक्ष ये हैं मनोहर ममतानी मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग के। ये क्वेश्चन आपके पटवारी के एग्जाम में, जेल प्रहरी, फॉरेस्ट गार्ड, ग्रुप फोर, इन सभी में पूछा गया है, तो आप इसको अच्छे से लेकर चलेगा क्योंकि नई नई अपॉइंटमेंट है तो आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन बनेगा। अट्ठाईस नवंबर 2022 को कार्यवाहक अध्यक्ष ये बने। इनके पहले न्यायमूर्ति नरेंद्र कुमार जो जैन थे, ये मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष थे। राज्य मानव अधिकार आयोग का गठन की बात करें तो सितंबर उन्नीस सौ पचानवे को हुआ और इसका मुख्यालय मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान जेल महानिदेशक कौन है? सही जवाब रहेगा अरविंद कुमार। ये मध्य प्रदेश के वर्तमान में जेल महानिदेशक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के विधानसभा सचिवालय के प्रमुख सचिव कौन है? सही जवाब रहेगा अवधेश प्रताप सिंह। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान खेल और युवा कल्याण संचालक कौन है? इनका नाम है रवि कुमार गुप्ता। ये वर्तमान में मध्य प्रदेश के खेल और युवा कल्याण संचालक है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान पुलिस महानिदेशक होमगार्ड कौन है? तो पवन कुमार जैन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। पुलिस महानिदेशक होमगार्ड ये हैं पवन कुमार जैन और पुलिस महानिदेशक होमगार्ड एवं आपदा प्रबंधन का पद इनको दिया गया है। इससे पहले ये खेल युवा कल्याण संचालक थे। पवन कुमार जैन को राष्ट्रीय पुलिस पदक 2003 और 2013 में मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्य राज्य सूचना आयुक्त कौन है? इनका नाम है अरविंद कुमार शुक्ला। अरविंद कुमार शुक्ला मध्य प्रदेश मुख्य राज्य सूचना आयुक्त है वर्तमान में। अगर अपन बात करें राज्य सूचना आयोग की तो ये इसका गठन हुआ है 2 मार्च 2006 को। विजय मनोहर तिवारी राज्य सूचना आयुक्त है, राहुल सिंह भी राज्य सूचना आयुक्त है और मुख्य राज्य सूचना आयुक्त है अरविंद कुमार शुक्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े उससे पहले हम थोड़ी सी अपडेट दे दें आपको। देखिए एमपी का करंट अफेयर तो हमने आपको यहाँ पर कवर करवा रहे हैं और करवा रहे हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि नेशनल का भी करंट अफेयर आपकी एमपी कांस्टेबल एमपीएसआई की एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कवर हो पाए तो हमने Exam Town चैनल पर आपके लिए काफ़ी अच्छे खासे वीडियोस डाले हैं और अभी बेसिकली उन पर हमारा काम चल रहा है। डेली बेसिस पर वीडियोस आ रहे हैं, टॉपिक वाइज पूरा कवर करवा रहे हैं आपको। साथ ही नेशनल का हम last seven month, last twelfth month इस तरह से आपको कवर करवा रहे हैं। तो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, बिल्कुल टारगेटेड वीडियो है, जो एग्जाम में क्वेश्चंस बन रहे हैं उसी फॉर्मेट में क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आ रहे हैं। जो जो टॉपिक आपके एग्जाम में कांस्टेबल में पिछली बार ज़्यादा पूछा गया नेशनल करंट अफेयर से, उससे हम ज़्यादातर आपके क्वेश्चंस कवर करवा रहे हैं। क्लियर है? तो सबसे ज़्यादा यूजफुल सीरीज रहेगी वहाँ की, तो आप एक बार जरूर से विजिट करिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? इनका नाम है हिम्मत कोठारी। देखिए पहले वित्त आयोग के जो अध्यक्ष थे इनका नाम डॉक्टर एस एस सिसोदिया, पहले और दूसरे के। उसके बाद में तीसरे वित्त आयोग के अध्यक्ष थी शीतला सहाय, चौथे पांचवें के यही है हिम्मत कोठारी। मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा अभिलाष खांडेकर। ये वर्तमान में मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के चेयरमैन है, प्रेसिडेंट है वर्तमान में। और अगर अपन बात करें मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के सीईओ की तो रोहित पंडित है। हेडक्वार्टर है इसका इंदौर में और इसकी स्थापना हुई उन्नीस सौ छप्पन में। इसके सेक्रेटरी है संजीव राव। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा ज्योतिरादित्य सिंधिया। ये वर्तमान में मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम के चेयरमैन है। मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम की स्थापना 1950 को हुई और वर्तमान में मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम के जो कप्तान हैं इनका नाम है आदित्य श्रीवास्तव, कोच है चंद्रकांत पंडित और अध्यक्ष है ज्योतिरादित्य सिंधिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश अल्पसंख्यक आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा निजाम मोहम्मद खान। ये मध्य प्रदेश अल्पसंख्यक आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य योजना आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? मध्य प्रदेश राज्य योजना आयोग के वर्तमान में जो उपाध्यक्ष है ये है प्रोफेसर सचिन चतुर्वेदी। करेक्ट आंसर आपका रहेगा। राज्य योजना आयोग के अध्यक्ष मुख्यमंत्री होते हैं, आप सभी को पता होना चाहिए, और ये उपाध्यक्ष है प्रोफेसर सचिन चतुर्वेदी। राज्य योजना बोर्ड का गठन हुआ 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर को। राज्य योजना आयोग का जो नाम है ये बदलकर राज्य नीति एवं योजना आयोग कर दिया गया है, तो ये भी आप डिटेल याद रखिएगा। अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन और नीति विश्लेषण संस्था के उपाध्यक्ष कौन है? इनका नाम है प्रोफेसर सचिन चतुर्वेदी। उपाध्यक्ष का पद जो है अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन नीति विश्लेषण संस्था के उपाध्यक्ष है। मध्य प्रदेश में राज्य नीति आयोग एवं योजना आयोग के उपाध्यक्ष भी ये हैं। और याद रखिएगा, अटल बिहारी वाजपेयी जो संस्था है महानिदेशक का पद समाप्त कर उपाध्यक्ष का पद यहाँ पर तैयार किया गया है। तो अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन नीति विश्लेषण संस्था के पहले, इसके पहले महानिदेशक कौन थे? इनका नाम है मनीष रस्तोगी। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, Madhya Pradesh electronic development corporation के अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा शैतान सिंह पाल। ये Madhya Pradesh electronic development corporation के चेयरमैन हैं। मध्य प्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद के महानिदेशक कौन है? सही जवाब रहेगा डॉक्टर अनिल कोठारी। मध्य प्रदेश राज्य सहकारी बैंक अपेक्स बैंक के प्रशासक कौन है? तो प्रशासक है इनके आलोक कुमार सिंह। आलोक कुमार सिंह आपका करेक्ट आंसर रहेगा। इनके पहले संजय गुप्ता थे। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के राज्यपाल के प्रमुख सचिव कौन है? सही जवाब रहेगा डीपी आहूजा। डीपी आहूजा मध्य प्रदेश के राज्यपाल यानी मंगू भाई पटेल के प्रमुख सचिव हैं। क्लियर है? तो नेक्स्ट Exam Town चैनल पर जरूर से विजिट कर लीजिएगा गाइस, आपके लिए सबसे ज्यादा हेल्पफुल रहेगा। Madhya Pradesh real estate authority RERA के अध्यक्ष कौन है? तो रेरा के जो वर्तमान में चेयरमैन इनका नाम है अजीत प्रकाश श्रीवास्तव, ए पी श्रीवास्तव इनको बोला जाता है। इनके पहले एंथनी डेसा थे। क्लियर है? ए पी श्रीवास्तव पहले मध्य प्रदेश प्रशासनिक अकादमी में के महानिदेशक है। ए पी श्रीवास्तव वन विभाग के अपर मुख्य सचिव के पद पर भी रह चुके हैं। तो ये रियल एस्टेट अथॉरिटी रेरा के चेयरमैन है वर्तमान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य सफाई कर्मचारी आयोग के चेयरमैन कौन है? तो सही जवाब रहेगा प्रताप करोसिया। ये राज्य सफाई कर्मचारी आयोग के अध्यक्ष है, याद रखिएगा। वर्तमान में मध्य प्रदेश मछुआ कल्याण बोर्ड का अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा श्री सीताराम बाथम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश खेल परिषद के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा यशोधरा राजे सिंधिया। ये वर्तमान में मध्य प्रदेश खेल परिषद के चेयरमैन हैं। मध्य प्रदेश वक्फ बोर्ड के वर्तमान में चेयरमैन कौन है? तो मध्य प्रदेश वक्फ बोर्ड के वर्तमान में जो चेयरमैन है इनका नाम है डॉक्टर सनोवर पटेल। डॉक्टर सनोवर पटेल, सनवर पटेल भी इनको जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, Madhya Pradesh professional examination board Vyapam के अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा इसका नाम बदलकर अब क्या कर दिया गया है? तो व्यापम पीईबी का नाम बदलकर कर्मचारी चयन मंडल कर दिया है, एमपीईएसबी इसका नाम कर दिया गया है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल के वर्तमान में चेयरमैन कौन है, तो मलेश श्रीवास्तव आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनके पहले आईसीपी केसरी थे। अगला क्वेश्चन है, संचालक जनसंपर्क मध्य प्रदेश कौन है? सही जवाब रहेगा आशुतोष प्रताप सिंह। आयुक्त की बात करें तो यह है राघवेंद्र कुमार सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य भूमि सुधार आयोग का नवीन अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा गोपाल प्रसाद सिंघल, जीपी सिंघल भी बोला जाता है। राज्य भूमि सुधार आयोग के नवीन अध्यक्ष ये हैं। जनवरी 2023 में राज्य भूमि सुधार जो आयोग है इसका नाम बदलकर राज्य भूमि अधिग्रहण बोर्ड कर दिया गया है। मध्य प्रदेश राज्य युवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा डॉक्टर निशांत खरे। डॉक्टर निशांत खरे वर्तमान में मध्य प्रदेश राज्य युवा आयोग के अध्यक्ष हैं, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही जवाब रहेगा भूरी बाई। भूरी बाई मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग के ब्रांड एम्बेसडर है। भूरी बाई भील कलाकार है। इनका जन्म झाबुआ जिले के पिटोला गांव में हुआ है। पद्मश्री से इनको 2021 में सम्मानित किया गया है। मध्य प्रदेश की संस्कृति मंत्री कौन है? तो इनका नाम है उषा ठाकुर। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में श्री अन्न बीज बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही जवाब रहेगा लहरी बाई। ये मध्य प्रदेश में श्री अन्न बीज बैंक की ब्रांड एम्बेसडर बनी है। डिंडोरी से करीब 60 किलोमीटर दूर बजाग विकासखंड के सिलपीढ़ी गांव के रहने वाली 27 वर्षीय लहरी बाई करीब एक दशक से मिलेट्स बैंक चला रही है। छोटे मोटे अनाजों समेत डेढ़ सौ किस्मों के दुर्लभ बीजों का कलेक्शन मौजूद है। मिलेट्स उत्पादन में मध्य प्रदेश अभी दूसरे देश में दूसरे नंबर पर है। यूनेस्को ने 2023 को ईयर ऑफ मिलेट्स घोषित भी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा गाइस, मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही जवाब रहेगा सारिका घारू। सारिका घारू मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग के ब्रांड एम्बेसडर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा के लिए मध्य प्रदेश के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो सौर ऊर्जा के लिए मध्य प्रदेश के जो ब्रांड एम्बेसडर है इनका नाम है प्रोफेसर चेतन सोलंकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य के पर्यटन के लिए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो मध्य प्रदेश राज्य के पर्यटन के लिए ब्रांड एम्बेसडर है गोविंदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिप्स के स्पोर्ट्स प्रमोटिंग ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही जवाब रहेगा विवेक सागर। विवेक सागर क्रिस्प के स्पोर्ट्स प्रमोटिंग ब्रांड एम्बेसडर है। क्रिस्प का फुल फॉर्म होता है centre for research and industrial staff performance, CRISP होता है क्रिस्प। इसका मुख्यालय भोपाल में स्थित है। क्रिस्प संस्थान sports promoting brand ambassador Vivek Sagar को बनाया है और क्रिस्प सोसाइटी के जो चेयरमैन इनका नाम है श्रीकांत पाटिल।
अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश महिला एवं बाल विकास विभाग के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही जवाब रहेगा रोशनी भदौरिया। ये मध्य प्रदेश महिला एवं बाल विकास विभाग के ब्रांड एम्बेसडर बनी है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है गाइस, मध्य प्रदेश बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही जवाब रहेगा इस पद पर मेघा परमार थी, अब इनको हटा दिया गया है। तो मध्य प्रदेश बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की जो ब्रांड एम्बेसडर थी मेघा परमार थी, ये नाम आप याद रखिएगा, इनको हटा दिया गया है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर मेघा परमार को हटा दिया गया। सांची के ब्रांड एम्बेसडर भी थी ये मेघा परमार, इनको भी हटाया गया है दोनों जगह से। अगला क्वेश्चन है, इंदौर शहर में स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? बुलबुल पंजारे को बनाया गया है, याद रखिएगा। इंदौर स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 की ब्रांड एम्बेसडर मूक बधिर बुलबुल पंजारे को बनाया गया है। बुलबुल पंजारे का संबंध इंदौर जिले से है। ये एशिया की पहली मूक बधिर नर्स है, याद रखिएगा। यह स्व सहायता समूह की सदस्य भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदौर नगर निगम ने अपना स्वच्छता ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? वेंकटेश अय्यर आपका करेक्ट आंसर रहेगा। क्रिकेटर वेंकटेश अय्यर को स्वच्छता लीग का इंदौर का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में आयकर विभाग के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही जवाब रहेगा कैलाश सत्यार्थी। आयकर विभाग सत्यार्थी यानी कि आयकर विभाग ने कैलाश सत्यार्थी को अगले तीन से पाँच सालों के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और इस दौरान विभाग अपने सभी विज्ञापनों में कैलाश सत्यार्थी के चेहरे का इस्तेमाल भी करेगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में ममता अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही जवाब रहेगा माधुरी दीक्षित। माधुरी दीक्षित मध्य प्रदेश में ममता अभियान के ब्रांड एम्बेसडर है। माधुरी दीक्षित मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य अभियान ममता अभियान मातृत्व एवं शिशु स्वास्थ्य की ब्रांड एम्बेसडर है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में वृक्षारोपण अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही जवाब रहेगा शिवराज सिंह चौहान, आपका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। मध्य प्रदेश में लाडो अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही जवाब रहेगा सीता विश्वकर्मा, ये मध्य प्रदेश में लाडो अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं। हाल ही में मध्य प्रदेश लघु उद्योग विकास निगम है ना, मध्य प्रदेश लघु उद्योग निगम का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? इमरती देवी को बनाया गया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश मदरसा बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? सही जवाब इंदर सिंह परमार आपका हो जाएगा। मध्य प्रदेश मदरसा बोर्ड के ये वर्तमान में चेयरमैन हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश माटी कला के बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा रामदयाल प्रजापति। मध्य प्रदेश जल एवं भूमि प्रबंधन संस्थान वोल्मी के संचालक कौन है? सही जवाब रहेगा श्रीमती उर्मिला शुक्ला, ये वोल्मी के वर्तमान में संचालक हैं। नर्मदा घाटी विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा इकबाल सिंह बैस। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा घाटी विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष कौन है? इनका नाम है एस एन मिश्रा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस हमारा, ware housing and logistic corporation के अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा राहुल सिंह, ये ware housing and logistic corporation के चेयरमैन हैं।
State cooperative dairy federation limited के अध्यक्ष कौन है? जे एन कंसोटिया आपका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। क्लियर है गाइस? Exam Town चैनल पर अगर आपने अभी तक विजिट नहीं किया है, अगर अभी तक आपने नहीं देखा इसको, तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप एक बार जरूर से विजिट करिएगा। नेशनल का पूरा करंट अफेयर हम आपको एमपी की एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करवा रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर चेकआउट करिएगा। काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग रही है उस तरह की वीडियोज़ को बनाने में, तो आप जाकर तो एटलीस्ट देखिएगा किस तरह के वीडियोज़ हैं और आपके लिए इतनी मेहनत से हम क्यों बना रहे हैं, तो आपको देखना चाहिए एक बार। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक बार जरूर से विजिट करिएगा। 2023 की मध्य प्रदेश के करंट अफेयर की ई बुक ये जो है, इसमें इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगी। कहाँ पर मिलेगी? इस वीडियो की पीडीएफ फाइल इस वाली टेस्ट ई बुक में मिल जाएगी, तो यहाँ से आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। ये हमारी ई बुक है 2023 की। मध्य प्रदेश का एक सिंगल भी क्वेश्चन इससे आपका बाहर नहीं जाएगा। तो अगर आपने इनरोल नहीं किया कर लीजिएगा, काफ़ी अच्छे स्पेशल ऑफर इस पर चल रहा है। ये हमारी पुलिस कांस्टेबल 2023 की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, इनरोल नहीं किया है कर लीजिएगा, काफ़ी अच्छे स्पेशल ऑफर है और बिल्कुल एडवांस टेस्ट सीरीज है ये आपकी। ये हमारी एमपीएसआई की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न की। कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये ई बुक है हमारी और ये 2023 की, 2022 और 2021 की भी अवेलेबल है। एमपीजीके की टेस्ट सीरीज है और ये वीडियो कोर्स है, तो इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है, आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इनके बारे में कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं। गाइस ये वीडियो आपको कैसा लगा कैसा नहीं लगा आप हमें कमेंट में कमेंट के माध्यम से जरूर से बताइएगा, ताकि हमें भी पता चल पाए, सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले और अच्छे से अच्छी वीडियोस आपके लिए लाने की कोशिश करते रहें। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुँच पाए। क्लियर है? तो गाइस मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।